नमस्कार विद्यार्थियों, ऑनलाइन कक्षाओं में आपका स्वागत है। हम अध्ययन कर रहे हैं कक्षा ग्यारह और हमारा जो विषय है अनिवार्य हिंदी। अनिवार्य हिंदी में हमारी जो पाठ्य पुस्तक है वितान भाग एक, उसके दूसरे अध्याय का राजस्थान की रजत बूंदें। पहले हमने इसके जो भाग दो हैं उनका अध्ययन किया है, अब जो भाग तीसरा है उसका आज अध्ययन कर रहे हैं। भाग दो तक हमने पढ़ा था कि किस प्रकार से जो चेजारे हैं कुएँ खोदने का काम करते हैं और उसके बाद में कुएँ वगैरह खोदने के बाद उन्हें तरह तरह की भेंट दी जाती हैं और जो गांव के लोग हैं अपने खलिहान से जो निकलने वाली अनाज है उसकी एक ढेरी जो है उनको देते हैं और ऐसा रिवाज जो है वो चला रहा है। लेकिन आज के समय में क्या हो रहा है कि मजदूरी देकर भी जो काम है करवाने का रिवाज आ गया है वो। तो ये पढ़ा था हमने भाग दो के अंतर्गत। अब भाग तीन में चलते हैं, आगे बढ़ते हैं कि कई जगहों पर चेजारों के बदले सामान्य गृहस्थ भी इस विशिष्ट कला में कुशल बन जाते थे। अरे कई जगह पर जो चेजारे थे ना, तो उनके बदले जो सामान्य गृहस्थ लोग हैं वे भी विश-, जो यह विशिष्ट कला है उसमें कुशल बन जाते थे। जैसलमेर के अनेक गाँवों में पालीवाल ब्राह्मणों और मेघवालों, अब जो अनुसूचित जाति के अंतर्गत आते हैं ना जो, तो उनके हाथों से सौ दो सौ वर्ष पहले बनी पार या कुइयाँ आज भी बिना थके पानी जुटा रही हैं। अर्थात बिना थके मतलब कि वो अभी तक ख़राब नहीं हुई हैं, वह जैसे पहले थी वैसी की वैसी ही अब बनी हुई हैं, तो अभी तक वो ख़राब नहीं हुई हैं। कुई का मुँह छोटा रखने के तीन बड़े कारण हैं। अब देखिए वो कुई अपने था ना कि कुएं का छोटा जो रूप है वो कुई है, तो कुई जो है <coughs> उसका मुंह छोटा रखने के तीन बड़े कारण हैं। वो कौन-कौन से हैं? पहला तो ये कि रेत में जमा जो नमी है उससे पानी की बूंदें बहुत धीरे-धीरे रिसती हैं, तो दिन भर में एक कोई मुश्किल से इतना ही पानी जमा कर पाती है कि उससे दो तीन घड़े भर सकें। और देखिए ऐसा नहीं कि अपने वो कुएं में से जैसे पानी निकाल रहे हैं दस दस घड़े बारह घड़े एक साथ ही निकाल लिए, तो वैसे नहीं होता, बल्कि जो एक दिन के अंदर जो है मुश्किल से दिन भर के अंदर जो इतना ही पानी जमा हो पाता है कि दो या तीन घड़े भर सकती हैं। कुएं के तल पर पानी की मात्रा इतनी कम होती है कि यदि कुएं का व्यास बड़ा हो तो कम मात्रा का पानी ज़्यादा फैल जाएगा और तब उसे ऊपर निकालना संभव नहीं होगा। अब देखिए एक तो क्या है कि उसका जो व्यास अगर ज़्यादा होगा, नीचे फैलाव अगर ज़्यादा होगा तो पानी की मात्रा भी ज़्यादा चाहिए, और अगर कम पानी है तो उस वो पानी जो है वो ऊपर कैसे निकाल सकते हैं ना, वो निकालना संभव नहीं होगा। <coughs> छोटे व्यास की कुई में धीरे धीरे रिस कर आ रही रहा पानी दो चार हाथ की ऊंचाई ले लेता है। अब छोटा व्यास है, अब धीरे धीरे वो पानी रिस के आ रहा है। अब क्योंकि हमने पढ़ा था ना कि जो रिस के ही पानी आता है उसके अंदर जो धरातल का जो जल है वो नीचे जाता है ज़मीन में, लेकिन जो पत्थर थे तो उनकी परत से नीचे नहीं जाता, तो वो कुई के अंतर्गत रहता है, तो धीरे धीरे वो रिश्ता रहता है पानी। और अगर छोटा व्यास है तो वह दो चार हाथ की ऊंचाई ले ले <coughs> ले लेता है। और कई जगहों पर कुई से पानी निकालते समय छोटी बाल्टी के बदले छोटी चड़स का उपयोग भी इसी कारण से किया जाता है। चड़स यानी कि एक चमड़े का बना हुआ पात्र जैसे कह सकते हैं हमने, तो बना रहता है। तो बाल्टी के बदले जो है छोटी चड़स का उपयोग इसमें किया जाता है। फिर धातु की बाल्टी में, बाल्टी पानी में आसानी से डूबती नहीं है। अब धातु की जो बाल्टी है ना, वो पानी में डूबती नहीं है, पर मोटे कपड़े या चमड़े की चड़स के मुँह पर लोहे की वजनी कड़ा बंधा होता है। अब देखिए जो कपड़े, मोटा कपड़ा है या चमड़े की चड़स बनी हुई है, चमड़े का भी वो पात्र जैसा रहता है, तो उसके मुँह के ऊपर लोहे का एक वजनी कड़ा बांधा रहता है। अब चड़स पानी से टकराता है, ऊपर का वजनी भाग जो नीचे के भाग पर गिरता है। और देखिए इस प्रकार से नीचे गिरेगा और इस तरह कम पानी मात्रा के पानी में भी ठीक से डूब जाता है। अब वो फैलाव ले लेता है, नीचे जब जाता है तो फैलाव लेने से क्या है कि वो पानी के अंदर डूब जाएगा, जो चड़स है या मोटे कपड़े का जो बनाया हुआ है। तो डूबने के बाद में पानी भर जाने के बाद ऊपर उठते ही चड़स अपना पूरा आकार ले लेता है। तो इसलिए चड़स वगैरह का प्रयोग किया जाता है ज़्यादा धातु की अपेक्षा। <coughs> पिछले दौर में ऐसे कुछ गाँवों के आसपास से सड़कें निकली हैं, ट्रक दौड़े हैं, ट्रकों की फटी ट्यूब से भी छोटी चड़स बनने लगी है। पहले चमड़े का प्रयोग करते थे चड़स में, लेकिन अब क्या है कि जो ट्रक वगैरह ना, उनकी फटी हुई जो ट्यूबें हैं, जो ट्यूब हैं, उनका प्रयोग भी होने लग गया है। कुई के व्यास का संबंध इन क्षेत्रों में पड़ने वाली तेज़ गर्मी से भी है। अब कुई का व्यास कितना होना चाहिए, तो उसका जो संबंध है वो इन क्षेत्रों में पड़ने वाली जो तेज़ गर्मी है ना, तो उसका भी इफेक्ट रहता है, प्रभाव रहता है। व्यास बड़ा हो तो कुई के भीतर पानी ज़्यादा फैल जाएगा और बड़ा व्यास पानी को भाप बनकर उड़ने से रोक नहीं पाएगा। अब देखिए अगर व्यास ज़्यादा हो गया तो व्यास जो है पानी को भाप बनकर ऊपर उड़ने में रोक नहीं पाएगा। अब कुई को उसके पानी को साफ रखने के लिए उसे ढककर रखना ज़रूरी है। अब अब कुई जो है उसको साफ रखना भी आवश्यक है और उसको ढकना भी आवश्यक है। क्यों आवश्यक है? अगर उसको ढका नहीं गया तो जो मिट्टी वगैरह है और है वो उसमें चली जाएगी, वो पानी जो पीने लायक नहीं रहेगा। और छोटे मुँह को ढकना सरल होता है। हर एक कुई पर लकड़ी के बने ढक्कन ढके मिलेंगे। कहीं कहीं खस की टट्टी की तरह घास फूस या छोटी छोटी टहनियों से बने ढक्कनों का भी उपयोग किया जाता है। अब टट्टी जो है ना, इसका मतलब जो है एक पर्दा टाइप आ गया, जहाँ नई सड़कें निकलती हैं और इस तरह नए और अपरिचित लोगों की आवक जावक भी बढ़ गई है। और जहाँ पे नई सड़कें निकली हैं और ऐसी जो स्थान है उनसे नए लोगों का और जो अपरिचित लोग हैं उनका आवक जावक बढ़ गई है, आना जाना बढ़ गया है, वहाँ अमृत जैसे ऐसे मीठे पानी की सुरक्षा भी करनी पड़ती है। अब देखिए अमृत जैसा ये जो मीठा पानी है तो उसकी सुरक्षा भी तो करनी पड़ती है ना, कहीं कोई आए और निकाल के ले जाए या उसको ख़राब कर दे, तो ऐसी जो है परिस्थिति नहीं है, तो इसकी सुरक्षा करना भी एक आवश्यक है। इन इलाकों में कई कुएँ के ढक्कनों पर छोटे छोटे ताले भी लगने लगे हैं और छोटे छोटे ताले ना वो भी लगाने लग गए हैं लोग। ताले कुएँ के ऊपर पानी खींचने के लिए लगी गिरनी चक्री पर भी लगाए जाते हैं। अब ताले देखिए कहाँ लगने लग गए हैं, एक तो उनके ऊपर ढक्कन लगा दिया है, धातु का ढक्कन बना के लगा दिया, उस पर ताले लगा दिए। और कई जगह तो जो पानी खींचने में लगी हुई जो घिरनी है या चक्री जो है उसके ऊपर भी ताले लगाने लग गए हैं। कोई गहरी बने तो पानी खींचने की सुविधा के लिए उसके ऊपर घिरनी या चक्री भी लगाई जाती है। अब आपने देखा होगा जो कुएँ है ना उसके ऊपर जो बड़ा सारा चक्कर लगा रहता है, है ना, उसको घिरनी या चक्री कहते हैं। तो वैसी ही चक्री या घिरनी जो है वो कुएँ में से पानी निकालने के लिए भी की जाती है, क्योंकि अगर आपने वैसे सीधा पानी निकालना चाहे तो वो नहीं निकाल पाएंगे आप जल्दी से, क्योंकि उसमें ज़्यादा शक्ति का प्रयोग करना पड़ता है, है ना, ज़्यादा बल चाहिए उसके लिए। लेकिन अगर घिरनी या चक्री लगी हुई है तो उसे सहजता से हम पानी को ऊपर खींच सकते हैं और इतना जो है शक्ति का प्रयोग नहीं करना पड़ता, ज़्यादा बल भी नहीं लगाना पड़ता। <coughs> यह गरेडी चरखी या फरेडी भी कहलाती है। अब ये जो घिरनी है ना, जो चक्री है, <coughs> उसको गरेडी, चरखी या फरेडी भी कहा जाता है। फरेडी लोहे की दो भुजाओं पर भी लगती है, लेकिन प्राय यह गुलेल के आकार के एक मजबूत तने को काट कर उसमें आर पार छेद कर लगाई जाती है। अब देखिए गुलेल आपने देखी होगी, लेकिन आजकल तो ऐसा नहीं है गुलेल मिले, लेकिन पहले जो है ना बच्चे जब होते थे छोटे तो लकड़ी जो दो प्रकार से, यानी कि नीचे से तो एक है लेकिन ऊपर से दो निकली रहती है, दो तरफ निकली रहती है, तो उसके ऊपर जो है रबड़ वगैरह बांध कर और करके तो गुलेल बनाते थे। तो ऐसी जो लकड़ी है गुलेल के आकार की, तो उसके जो मजबूत तने काट कर उसमें आर पार छेद करके वो लगाई जाती है, इसे ओड़ा कहते हैं। अब जो लगाई जाती है उसको ओड़ा कहते हैं। ओड़ा और चरखी के बिना इतनी गहरी और संकरी कुई से पानी निकालना बहुत कठिन काम बन सकता है। अब देखिए जो गुलेल टाइप में लकड़ी थी उसको काट, उसके अंदर छेद करके जो बनाई गई था उसको ओड़ा कहा गया है, और चरखी तो सीधी रहती है उस पर।
दो लकड़ियाँ जो है ना अलग अलग रहती है तो उनके बीच में सरिया वगैरह लगा के उसमें वो लगी रहती है। तो उड़ाक और चरखी चढ़सी को जहाँ यहाँ वहाँ बिना टकराए सीधे ऊपर तक लाती हैं। पानी बीच में छलक कर गिरता नहीं, वजन खींचने में तो इससे सुविधा रहती ही है। और देखिए हर प्रकार से वो सुविधा रहती है। खड़िया पत्थर की पट्टी एक बड़े भाग से गुजरती है, इसलिए उसे उस पूरे हिस्से में एक के बाद एक कोई बनती जाती है। और देखिए खड़िया पत्थर की जो पट्टी है ना तो एक बड़े भाग से गुजरती है तो इसी कारण से उस पूरे हिस्से में एक के बाद एक कुई बनती जाती है। ऐसे क्षेत्र में एक बड़े साफ़ सुथरे मैदान में तीस चालीस कुइयाँ भी मिल जाती हैं। और देखिए क्षेत्र बड़ा साफ़ सुथरा रहता है, मैदान जो है, और तीस चालीस कुइयाँ तो आपको वहाँ मिल ही जाएँगी। हर घर की एक कुई, और हर घर के अपनी एक जो कह सकते हैं निजी, जो निजी है कुई है उसकी। परिवार बड़ा हो तो एक से अधिक भी है, हो सकती है, क्योंकि एक दिन में लगभग जो है दो या तीन घड़े ही निकल पाते हैं उसमें से। तो अगर बड़ा परिवार तो वो ज़्यादा कुइयाँ होनी चाहिए, तो ज़्यादा कुइयाँ होती हैं। निजी और सार्वजनिक संपत्ति का विभाजन करने वाली मोटी रेखा कुई के मामले में बड़े विचित्र ढंग से मिट जाती है। अब निजी और सार्वजनिक क्षेत्र के जो विभाजन रेखा है ना, तो कुई के मामले में विचित्र ढंग से मिट जाती है वो। हर एक की अपनी अपनी कुई है, उसे बनाने और उससे उससे पानी लेने का हक उसका अपना है। अब देखिए जो कुई जिसने बनवाई है ना, तो उसका हक उसी का ही है, ऐसे नहीं कि कोई दूसरा और निकाल के ले जाए। लेकिन कोई जिस क्षेत्र में बनती है वह गांव समाज की सार्वजनिक ज़मीन है। अब देखिए जो कुइयाँ वगैरह बनाई जाती है ना, वो खुद की ज़मीन में है चाहे नहीं है, लेकिन सार्वजनिक स्थान पे आप बना सकते हैं। गांव या समाज की सार्वजनिक जो ज़मीन है ना, वहाँ बनी हुई है। उस जगह बरसने वाला पानी ही बाद में वर्ष भर नमी की तरह सुरक्षित रहेगा और इसी नमी से साल भर कुइयों में पानी भरेगा। अब जो सार्वजनिक स्थान है वहाँ पे पानी भर, जब बारिश होती है तो इकट्ठा हो जाता है और वह जो नमी के रूप में सुरक्षित रहता है और इसी नमी से साल भर वो कुइयाँ भरती रहेंगी। नमी की मात्रा तो वहाँ हो चुकी वर्षा से तय हो गई है। अब उस क्षेत्र में बनने वाली हर नई कुई का अर्थ है पहले से तय नमी का बंटवारा। अब देखिए नमी बरसात पे डिपेंड कर रही है, है ना, निर्भर कर रही है <coughs> कि जो वर्षा है, जो बरसात है उसके होने पर जो नमी है उसका निर्धारण हो जाता है। लेकिन जो कुइयाँ वगैरह बन रही हैं उनका जो है बंटवारा भी पहले से ही वो तय हो जाता है कि कितनी नमी कहाँ रहेगी और कौन कहाँ बना रहा है। इसलिए निजी होते हुए भी सार्वजनिक क्षेत्र में बनी कुइयों का पर ग्राम समाज का अंकुश लगा रहता है।
अब देखिए, निजी होने के बावजूद भी व्यक्ति पर अपनी बनवा रहा है, स्वयं की बनवा रहा है, लेकिन जो क्षेत्र है वो सार्वजनिक है, तो इसी कारण से ग्राम और समाज का अंकुश रहता है कि वहाँ कितनी नमी है और कैसे वो बना रहा है। बहुत ज़रूरत पड़ने पर ही समाज नई कुई के लिए अपनी स्वीकृति देता है। और बहुत ज़्यादा ज़रूरी है ना, परिवार अगर बहुत ज़्यादा बड़ा हो गया है और एक कुई से जो है पार नहीं पड़ रही है या उससे उनका गुजारा नहीं हो पा रहा है, तो ही वो बहुत ही ज़रूरी अगर हो गया है तो ही स्वीकृति मिलती है उनको। हर दिन सोने का एक अंडा देने वाली मुर्गी की चिर परिचित कहानी को ज़मीन पर उतारती है कोई। अब देखिए, वो सोने के अंडे वाली आपने कहानी सुनी होगी, जो मुर्गी अंडा देती थी सोने का, तो वैसे ही यह जो कोई है यह भी सोने का अंडा देने वाली मुर्गी जैसे ही है। इससे दिन भर में बस दो तीन घड़ा पानी, मीठा पानी निकल निकाला जा सकता है। इसलिए प्राय पूरा गांव गोधूली वेला में कुइयों पर आता है, तब मेला सा लग जाता है। अब गोधूली कौन सी वेला होती है बताइए भाई, किससे कहते हैं गोधूली वेला? हम्म, चलो ठीक है। और जो गोधूली वेला है ना, तो जिस समय गायें चरकर शाम के समय वापस घरों की ओर लौटती हैं तो उसे गोधूली वेला कहते हैं, यानी कि संध्या काल के समय। अब संध्या काल को कहते हैं गोधूली, ठीक है ना। अब ध्यान रखना है इस बात का कि गांव से सटे मैदान में तीस चालीस कुइयों पर एक साथ घूमती घिरनियों का स्वर गोचर से लौट रहे पशुओं की घंटियों और रंभाने की आवाज़ से में समा जाता है। अब देखिए, जो तीस चालीस कुइयाँ हैं एक साथ वहाँ पे घूम रही जो घिरनी है ना, तो उनका जो स्वर है गोचर से, गोचर मतलब कि गायों के चराने के लिए, पशुओं के चराने के लिए एक सुरक्षित स्थान रहता है, गोचर भूमि होती है। आजकल तो धीरे धीरे वो कम होती जा रही है। पहले ऐसा था कि गायों के चरने के लिए अलग से जगह रहती थी, ज़मीन रहती थी, वहाँ पे जो उग रहा है घास वगैरह, तो गायें चरती रहती थी, पशु चरते रहते थे। तो गोचर से लौट रहे पशुओं की जो घंटियाँ हैं उनके रंबाने की आवाज़ में समा जाता है उनका जो स्वर है घिरनियों का, और दो तीन घड़े भर जाने पर डोल और रस्सियाँ समेट ली जाती हैं। कुइयों के ढक्कन वापस बंद हो जाते हैं। रात भर और अगले दिन भर कुइयाँ आराम करेंगी। और देखिए, रात भर आराम करेंगी और अगले दिन भर शाम को फिर वो वैसे का वैसा मेला जैसा लग जाएगा वहाँ। रेत के नीचे सब जगह खड़िया की पट्टी नहीं है, इसलिए कोई भी पूरे राजस्थान में नहीं मिलेगी। और देखिए, हमने पहले ही पढ़ा था कि जहाँ पे खड़िया पत्थर जो है उसकी पट्टी है, वहीं पे आपको कोई मिलेगी। जहाँ खड़िया जो है ना, खड़िया मिट की पट्टी नहीं है, तो वहाँ पे आपको नहीं कोई मिलेगी, क्योंकि वो पानी धरती के अंदर समा जाएगा, तल में चला जाएगा, तो उसका सारांश ही नहीं है कोई। चूरू, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर के कई क्षेत्रों में यह पट्टी चलती है। और देखिए कौन कौन से क्षेत्र में ये पट्टी है, लेखक बता रहा है कि चूरू, बीकानेर, जैसलमेर और बाड़मेर।
इनके कई क्षेत्रों में यह पट्टी चलती है और इसी कारण यहाँ गांव-गांव में कुइयाँ ही कुइयाँ हैं। जैसलमेर जिले के गांव खडेरा की खडेरों की ढाणी में तो 120 कुइयाँ थीं। देखिए खडेरों की ढाणी जो ना वहाँ पे, अब उसका मतलब, इसका मतलब ये है कि वहाँ बारिश जो है वो अच्छी होती होगी, नमी काफ़ी रहती होगी, तो इसी कारण से 120 कुइयाँ थी वहाँ पे। लोग इस क्षेत्र को छः बीसी यानी कि छः गुणा बीस के नाम से जानते हैं। अब अब छः गुणा बीस यानी कि छः बीसी एक सौ बीस होगी ना। कहीं कहीं ने पार भी कहते हैं। और जैसलमेर में ये है कुइयाँ जो बनी हुई, जैसलमेर का जो ज़िला है, जैसलमेर ज़िला है ना ये, तो इसके खंडेराव गांव के जो ढाणी है वहाँ पे 120 कुइयाँ बनी हुई है, तो इसे पार भी कहते हैं। जैसलमेर तथा बाड़मेर के कई गांव पार के कारण ही आबाद हैं और इसलिए उन गांवों के नाम भी पार पर ही हैं, जैसे जानेरे आलो पार और सिरगु आलो पार। अलग अलग जगहों पर खड़िया पट्टी के भी अलग अलग नाम हैं। कहीं यह चारोली है तो कहीं धा धादड़ों, धड़धड़ों, कहीं पर बिटूरों, बलीलियों के नाम से भी जानी जाती है, तो कहीं इस पट्टी का नाम केवल खड़ी भी है। और देखिए अलग अलग नाम दिए गए हैं इसके, कि चारोली कहा जाता है, कहीं धादड़ों कहा जाता है, कहीं धड़धड़ों कहा जाता है, है ना, कहीं पर बट्टूरो बल, बलियों के नाम से भी जाना जाता है, और किसी जगह इसको खड़ी के नाम से भी पुकारा जाता है, जो खड़िया पट्टी है उसको। और इसी खड़िया के जो खड़ी के बल पर खारे पानी के बीच मीठा पानी देने देती खड़ी रहती है कोई। अब इसी जो खड़िया है ना, खड़िया पट्टी के कारण ही तो खारा पानी और जो मीठा पानी उसका विभाजन होता है, कि इसी खड़ी के बल पर ही खारे पानी के बीच में जो मीठा पानी है वो देती हुई ये खड़ी रहती है कोई। तो ये था जो आज हमने पढ़ा है राजस्थान की रजत बूंदें, तो जिसका आज हमने अध्ययन किया है, तो जिसमें किस प्रकार से खारा पानी होने के बावजूद भी अमृत के जैसा जो मीठा जल है वो हमें प्राप्त होता है, वो उन चेजारों के द्वारा ही है, उनकी कुशल प्रबंधन के द्वारा ही ऐसा हो रहा है। तो ये था हमारा दूसरा अध्याय राजस्थान की रजत बूंदें। तो आशा है कि आपको ये अच्छे समझ में आया होगा। तो इसी के साथ ही धन्यवाद।